हेलो नमस्कार साथियों मैं हर्बिर सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने स्टेडी चैनल स्टेडी 24 ओफिस्यल में अगर आप इस चैनल पर नए है और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए तो फ्रेंट्स आजकी इस वीडियो में आजकी इस मौर्निंग न्यूस में हम बात करने वाले DSSB के अंदर काफी recruitment आई थी तो उनकी जॉइनिंग अभी तक नहीं हुई है क्या कारण है या कितना टाइम और लग सकता है तो फ्रेंट्स सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँआ जैसे अभी काफी गैस टीचर को जो उनका कारियकाल है वो बढ़ा दिया गया है और लगबग सेप्टेंबर तक उनको रखा गया है तो इससे कुछ बातें साबित होती है कि साइद DSSB अभी जो जो जोइनिंग पर करिया है उसमें समय लगाने वाला है और इसके रिगार्डिंग आप लोग जल्द से जल्द कोई स्टैप ले क्योंकि अगर स्टैप नहीं लिया जाएगा तो हो सकता ही कि आपकी जोइनिंग और आगे जा सकती है तो मैं आप सभी के हित के बारे में ये चीज़े सोच कर मैं आप लोगों को बता रहा हूँ और आगे आप लोगों की सोच है कि आप लोग क्या सोच रहे हाला कि जिनकी जोइनिंग हो नहीं है आज नहीं तो एक मेने बाद दो मेने बाद जोइनिंग हो जाएगी लेकिन हाँ टाइम बहुत जादा हो गया वो चीज़े मैंने नोट करी है इस वज़े से मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जॉइनिंग में साथ और टाइम और लगा सकते हैं मतलब थोड़ा टाइम और लगा सकती है DSSB क्योंकि अभी जो देखने में आ रहे हैं कि गैस टीचर्स हैं उनको अभी कारियकाल बढ़ा दिया गए हला कि गैस टीचर्स की बावजूद भी काफ़ी वेकंसी दिल्ली की अंदर हैं और मैं ये भी चाहता हूँ कि जो गैस टीचर्स हैं उनके लिए भीग्वर्ण्मेंट कुछ नव कुछ अलग करे या तो उन्हें कुछ अलग डिपार्टमेंट में सिफ्ट करें कुछ न कुछ ऐसा करें क्योंकि काफी टाइम से गैस टीचर्स को गॉर्णमेंट टेप में साथ जोड के रखा है और काफी ऐसे हैं जो ओवरेज हो गए हैं तो इसके रिगार्डिंग में गॉर्णमेंट को कुछ सोचना चाहिए तो फ्रेंट्स ये सब अपडेट थी आप रोगों के लिए जो मैं बताना चाहरा था कि जोइनिंग के लिए अभी कुछ सोचा जाएगा कि कुछ स्टैप लिया जाए ना लिया जाए और इसके बाद इस वीडियो के साइड में एक हमारा दूसरे चैनल है उसकी वीडियो है थोटी सी आपको देखने को मिलेगी वीडियो पसंद आए तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है तो आप हमारे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं तो friends दूसरी वीडियो साथ में देख लीजिए जाहिन Hey everyone, welcome to your own channel Study Kingdom आज मैं आप सभी के लिए एक new topic लेके आए हूँ that is the reflexive pronoun आपने topic की reflexive pronoun reflexive pronouns are words ending in self or selves that are used when the subject and object of sentence are the same अब यहां पर बताया गया है कि यह जो reflexive pronoun होते हैं इनके end में हमेशा self लगता है या selves लगता है और मुझे उमीद है कि आपको पता है कि self कहां लगा जायता है और selves कहां लगाया जाता है self लगाया जाता है हमारा जब singular की बात करते हम और selves का उप्योग होता है जहां पर plural की बात की जाती है फिर आगे बताया है कि यह subject होते हैं subject और object होते हैं तो जो effect देखने को मिलता है subject और object को दोनों का same ही देखने को मिलता है या फिर हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि किसी भी subject का effect उसी के उपर reflect back होता है तब हम बोलते हैं कि यह reflexive pronoun है और ऐसे भी बताया जा सकता है कि जो हमारे possessive person प्रनावन होते हैं उनके साथ ही हमेशा reflexive pronoun का use किया जाता है यह बात हमें याद रखनी है तो यह था reflexive pronoun अब आगे बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से